तो जब से सर्दियाँ स्टार्ट हुई हैं तो खूब ताजी ताजी हरी हरी मटर तो ढेरों सारी घर पे आती ही जाती रहती हैं। तो हमारे घर में भी ना हुआ यूँ कि ढेरों सारी मटर यानी कि पाँच किलो मटर मेरे पापा मार्केट से लेकर आ गए हैं और उसको छील छील कर हमने उसे स्टोर कर लिया है। अब हुआ यूँ ना कि अब मटर तो है, लेकिन इसकी तरह तरह की सब्ज़ियाँ हमें रोज बनानी पड़ती है। आज मैंने सोचा आज बनाते हैं मटर का एकदम अलग और अनोखा सा टेस्ट वाला नाश्ता, जो खाने में है बहुत ही आसान। तो इसके लिए मैंने क्या करा है ना, एक कप के करीबन मटर को बॉईल कर लिया है। तो ये ताज़ी ताज़ी मटर है, कच्ची मटर है तो जल्दी से ही बॉईल हो जाती है। तो यहाँ पर मैंने इसे बॉईल करके ना स्टेन कर लिया है। तो अब मैं यहाँ पर ना मैशर की मदद से इसको अच्छे से मैश कर रही हूँ। आप चाहे तो इसे दरदरा ना मिक्सी जार में भी पीस सकते हैं। तो मैं इस तरीके से इसे मैश कर ले रही हूँ और आप मानेंगे नहीं ना, ये नाश्ता खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और काफ़ी हेल्दी भी है। ना इसमें हम आलू इस्तेमाल करने वाले हैं, लेकिन बनने वाला ये बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन। तो यहाँ पर देखिए इसको मैश कर दिया है और इसकी एकदम खिचड़ी बना दी है मैंने। और साथ ही मैंने ले लिया है एक कप के करीबन पोहा, जिसे कि मैंने धुल करके, भिगो करके मतलब निकाल लिया है स्टेन करके। तो ये जब एकदम सॉफ्ट हो जाए ना मॉइस्चर में, इसको ना मटर के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है हाथों से दबा दबा कर। उसके बाद मैंने डाला है बारीक कटी हुई धनिया पत्ती, साथ ही हरी मिर्ची और एक मीडियम साइज़ का प्याज। तो ये प्याज जो है टोटली ऑप्शनल है, अगर आप प्याज लहसुन नहीं खाते हैं तो प्याज को स्किप कर दीजिए। फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और अब यहाँ पर हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग छोटा चम्मच चाट मसाला और एक छोटा चम्मच डालेंगे आमचूर पाउडर। साथ ही मैंने डाला है तीन चम्मच बेसन, जो कि बाइंडिंग करने में इजी रहेगा। तो इसमें आपको ना बिल्कुल भी पानी नहीं डालना। स्टार्टिंग में आपको मिक्स करते टाइम ऐसे लगेगा जैसे ये ड्राई है तो बाइंड होगा कि नहीं। तो आपको ना बिल्कुल पानी नहीं डालना है, इसको इसी तरीके से मिक्स करते जाएँ, क्योंकि पोहा और जो मटर है उसमें पूरा मॉइस्चर होता है। तो आप धीरे धीरे इसको अच्छे से दबा करके मिक्स करते जाएँगे ना तो थोड़ी देर बाद ही आप देखेंगे कि ये एकदम मतलब ना डो की फॉर्म लेने लग जाएगा। तो बस इसे अच्छे से मिक्स कर लें और इस स्टेज पर आप नमक मिर्ची टेस्ट करके देख सकते हैं कि मटेरियल में नमक मिर्ची कम ज़्यादा है कि नहीं। तो यहाँ पर देखिए हमारा मिक्सचर हो गया एकदम रेडी। तो आप इसको ना कोई भी शेप दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पर नॉर्मली टिक्की की शेप दे रही हूँ, या यूँ कहे तो हम बना रहे हैं मटर के पोहे के कटलेट। तो या तो आप इसे इस तरीके से टिक्की वाली शेप दे दीजिए, नहीं तो कोई सी भी आप ट्रायंगल शेप दे सकते हैं, रेक्टेंगल शेप दे सकते हैं, कैसी भी शेप आप दे दीजिए अपनी मनपसंद की। तो यहाँ पर हल्का सा हाथों में पानी लेते हुए इसे प्रेस करना ताकि कि ये बिल्कुल भी बाहर को ना आए, अच्छे से चिपक करके सेट हो जाए। तो ये देखिए इसी तरीके से मैंने सारे कटलेट बना लिए हैं पोहे के और मटर के।
तो यहाँ पर मैं इसको अब कर रही हूँ शैलो फ्राई। तो आप चाहे तो इसे फ्राई भी कर सकते हैं, डीप फ्राई। तो मैं इसे सिर्फ शैलो फ्राई कर रही हूँ ताकि अच्छी तरीके से एकदम क्रिस्पी करारा हो जाए। तो ये नाश्ता काफ़ी जल्दी बन जाता है क्योंकि मटर भी एकदम अच्छे से बॉयल है, पोहा भी है और ये एकदम इजीली एकदम क्विक स्टार्टर रेसिपी आप कह सकते हैं या स्नैक्स कह सकते हैं। और आप इसे पार्टी में सर्व कर सकते हैं या गेस्ट आए तो भी सर्व कर सकते हैं। खाने में है एकदम लाजवाब और है एकदम हेल्दी। तो इसका टेक्सचर आप देख ही सकते हैं, एकदम गर्मा गर्म आप इसे चटनी के साथ खाइए, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है।